Hello everyone, welcome back to the Hp Amit Education, जो प्रोवाइड करवाता है आपको डिफरेंट डिफरेंट एग्ज़ाम्स के लिए ऑनलाइन क्लासेस। आज की इस वीडियो में हम बीएड से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, जिससे हम intelligence और creativity टॉपिक के कुछ क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। तो आज का पहला क्वेश्चन है, the word intelligence has come from which language. जो आपका intelligence शब्द है वो किस भाषा से निकला है? ऑप्शन ए है इंग्लिश, ऑप्शन बी है लैटिन, ऑप्शन सी है अरेबिक और ऑप्शन डी है नन ऑफ these. तो आपका जो intelligence शब्द है वो लैटिन भाषा के दो शब्दों से मिलकर बना है, इंटर प्लस लेजर, जिसका मतलब होता है कि सबसे अच्छा विकल्प चुनना किसी काम को करने का। और जब आप सबसे अच्छा विकल्प चुनते हैं किसी काम को करने का, it means आप में इंटेलिजेंसी, आप में बुद्धिमत्ता है। तो लैटिन भाषा से निकला है, ऑप्शन नंबर बी जो है वो इसमें राइट रहेगा, लैटिन लैंग्वेज। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what does a person's intelligence depend on. किसी व्यक्ति की बुद्धि किस चीज़ पर निर्भर करती है? ऑप्शन ए है हेरिडिटी, ऑप्शन बी है इन्वायरमेंट, ऑप्शन सी है ए और बी दोनों, या ऑप्शन डी है नन ऑफ these. तो किसी व्यक्ति की जो इंटेलिजेंसी होती है, बुद्धिमत्ता होती है, उसका बुद्धि होती है, वो हेरिडिटी और इन्वायरमेंट दोनों पे डिपेंड करती है। तो ऑप्शन नंबर सी जो है हेरिडिटी और इन्वायरमेंट, वो दोनों सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what type of intelligence does a poet use in writing a poem. मतलब एक कवि कविता लिखने में किस प्रकार की बुद्धि का प्रयोग करता है। तो सबसे पहले तो आपको टाइप ऑफ intelligence पता होने चाहिए कि कितने प्रकार की intelligence होती है और कौन-कौन सी होती है। ऑप्शन ए है अब्स्ट्रैक्ट intelligence, ऑप्शन बी है कॉन्क्रीट intelligence, ऑप्शन सी है सोशल intelligence और ऑप्शन डी है नन ऑफ these. तो सबसे पहले तो अब्स्ट्रैक्ट intelligence क्या होता है? ऐसी intelligence जिसका प्रयोग आप ऐसी चीज़ों के बारे में सोचने या समझने के लिए करते हैं जो कि आपके सामने नहीं होती। सेकंड आती है कॉन्क्रीट। तो कॉन्क्रीट intelligence होती है कि ऐसी आपकी बुद्धि जिसका प्रयोग आप ऐसी चीज़ों को समझने या सोचने के लिए करते हैं जो कि आपके सामने होती हैं। और सोशल intelligence होती है जब आप सोशली, अ, किसी के साथ इन्वॉल्व होने में या कोई सोशल वर्क करने में जो है आप बुद्धि का प्रयोग करते हैं, वो सोशल intelligence होती है। तो आपका जो पोइट है वो अब्स्ट्रैक्ट intelligence का प्रयोग करेगा, अमूर्त बुद्धि का प्रयोग करेगा। जैसे होते हैं ना पोइट अपनी पोइम में, आ, नदी को संगीत के साथ रिलेट कर देते हैं, है ना, आ, किसी और ध्वनि को किसी और चीज़ के साथ रिलेट कर देते हैं, पत्तों को, हवा को किसी और लहर के साथ रिलेट कर देते हैं। तो ये सारा क्या है, ये अब्स्ट्रैक्ट इंटेलिजेंसी का ही प्रयोग है जो कि एक पोइट अपनी पोइम में करता है। तो ऑप्शन नंबर ए जो है वो राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who gave the single factor theory of intelligence? बुद्धि का एक तत्व सिद्धांत किसने दिया था? ऑप्शन ए है अल्फ्रेड बिने, ऑप्शन बी है स्पीयरमैन, ऑप्शन सी है थॉर्नडाइक या ऑप्शन डी है गिलफोर्ड। तो ऑप्शन ए जो है वो इसमें राइट रहेगा। अल्फ्रेड बिने जो है उन्होंने सिंगल फैक्टर थ्योरी दी थी intelligence के लिए। उनका मानना था कि आपकी बुद्धि जो है वो एक प्रकार की होती है, आप कोई भी काम करेंगे वो उसी प्रकार में जाकर के फिट हो जाएगा। तो वो थी सिंगल फैक्टर थ्योरी जो कि दी थी अल्फ्रेड बिने ने। Who gave the crystallized and liquid theory of intelligence? बुद्धि का तरल व ठोस सिद्धांत किसने दिया था? ऑप्शन ए है गिलफोर्ड, ऑप्शन बी है R B Cattell, option C है गार्डनर और ऑप्शन डी है फिलिप। तो सबसे पहले तो क्रिस्टलाइज्ड और लिक्विड थ्योरी है क्या इंटेलिजेंसी की? इंटेलिजेंसी में बताया गया है कि जब कोई बच्चा होता है, जब उसमें बुद्धि की शुरुआत होती है तो वो तरल बुद्धि होती है, उसको ठोस बनने में, उसके आइडियाज़ को ठोस होने में जो है वो टाइम लगता है और धीरे-धीरे एज के हिसाब से उसकी जो बुद्धि है वो ठोस होती जाती है। तो ये जो थ्योरी थी वो दी थी आर बी कैटल ने। तो ऑप्शन नंबर बी जो है वो राइट रहेगा कि आर बी कैटल ने इंटेलिजेंसी की क्रिस्टलाइज्ड एंड लिक्विड थ्योरी दी थी, option number B. Next question है, who wrote the book mental test and measurement related to intelligence? बुद्धि से related mental test and measurement book किसने लिखी थी? ऑप्शन ए है फ्रांसिस गाल्टन, ऑप्शन बी है कैटल, ऑप्शन सी है स्टर्न या ऑप्शन डी है टर्मन। तो बुद्धि से रिलेटेड जो mental test and measurement book है वो लिखी थी आर बी कैटल ने, जिन्होंने ऊपर वाली थ्योरी दी थी ना, उन्होंने ये बुक लिखी थी। तो ऑप्शन नंबर बी जो है वो इसमें राइट रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who wrote the book primary mental ability? Primary mental ability किताब किसने लिखी थी? ऑप्शन ए है थर्स्टन, ऑप्शन बी है थॉर्नडाइक, ऑप्शन सी है गिलफर्ड और ऑप्शन डी है कैटल। तो जो ऑप्शन ए है थर्स्टन वो इसमें राइट रहेगा। थर्स्टन ने बुक लिखी थी प्राइमरी मेंटल एबिलिटी और थर्स्टन वही हैं जिन्होंने इंटेलिजेंसी से रिलेटेड ग्रुप फैक्टर थ्योरी दी थी कि हमारी जो intelligence होती है वो उसमें ग्रुप फैक्टर्स होते हैं। ये बात भी थर्स्टन ने ही बताई थी, तो ये पॉइंट भी आप नोट कर लीजिएगा। ग्रुप फैक्टर थ्योरी भी थर्स्टन ने ही दी थी और प्राइमरी मेंटल एबिलिटी बुक भी उन्होंने ही लिखी थी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है who gave the multi factor theory of intelligence? बुद्धि का बहुतत्व सिद्धांत किसने दिया था? ऑप्शन ए है फिलिप, ऑप्शन बी है गिलफर्ड, ऑप्शन सी है थॉर्नडाइक या ऑप्शन डी है कैटल। तो इसमें ऑप्शन सी जो है थॉर्नडाइक वो राइट रहेगा। थॉर्नडाइक ने मल्टी फैक्टर थ्योरी दी थी intelligence के लिए। उन्होंने कहा कि बुद्धि एक, दो या तीन तत्व यानी कि फैक्टर पर डिपेंड नहीं करती है। आप जितना काम करेंगे, जितनी बार बुद्धि का प्रयोग करेंगे, वो एक नया फैक्टर क्रिएट करेगी। थॉर्नडाइक ने अपनी थ्योरी को समझाने के लिए एक एग्जाम्पल दिया था बालू के ढेर का। जिस तरह के बालू यानी कि मिट्टी का ढेर होता है ना, और उसमें बहुत छोटे छोटे कण होते हैं, उसी तरह से बुद्धि में भी बहुत छोटे छोटे फैक्टर होते हैं। आप जितनी बार बुद्धि का यूज़ करेंगे एक अलग फैक्टर जो है वो बनेगा। तो इसलिए इन्होंने बुद्धि से रिलेटेड, intelligence से रिलेटेड मल्टी फैक्टर थ्योरी दी थी थॉर्नडाइक ने। नेक्स्ट आता है who gave the three dimensional theory of intelligence, यानी कि बुद्धि का त्रिआयामी सिद्धांत किसने दिया था? ऑप्शन ए है थॉर्नडाइक, ऑप्शन बी है फिलिप, ऑप्शन सी है अल्फ्रेड बिने या ऑप्शन डी है गिलफोर्ड। तो ऑप्शन का सॉरी बुद्धि का जो त्रिआयामी सिद्धांत है, थ्री डायमेंशनल थ्योरी है, वो दी थी गिलफोर्ड ने। ऑप्शन डी जो है वो राइट रहेगा। गिलफोर्ड ने बताया था कि बुद्धि के ना तीन आयाम रहते हैं, तीन डायमेंशंस रहते हैं। वो डायमेंशंस थे कंटेंट, ऑपरेशन और प्रोडक्ट। साथ ही साथ में उन्होंने 180 के आसपास जो है वो मेंटल एबिलिटीज़ भी बताई थी। तो ये भी आपने याद रखना है कि 180 टोटल मेंटल एबिलिटीज़ बताई थी गिलफोर्ड ने, और तीन जो है वो आयाम बताए थे, डायमेंशंस बताए थे, कंटेंट, ऑपरेशन और प्रोडक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानसिक आयु के आधार पर बुद्धि का मापन किसने किया? मतलब मेंटल एज के आधार पर बुद्धि को मेज़र किसने किया? ऑप्शन ए है अल्फ्रेड बिने, ऑप्शन बी है टर्मन, ऑप्शन सी है स्टर्न और ऑप्शन डी है कैटल। तो आपको पता होगा मेंटल एज जो टर्म है ना वो भी इंटेलिजेंसी से रिलेटेड जो है वो अल्फ्रेड बिने ने ही बताई थी, और बुद्धि का मापन भी मानसिक आयु के आधार पर इन्होंने ही किया है। तो ऑप्शन ए जो है वो राइट रहेगा, अल्फ्रेड बिने। नेक्स्ट क्वेश्चन है who is the father of creativity? रचनात्मकता या सृजनात्मकता के जनक कौन है? ऑप्शन ए है एडवर्ड थॉर्नडाइक, ऑप्शन बी है अल्फ्रेड बिने, ऑप्शन सी है ई पॉल ट्रॉरेंस या ऑप्शन डी है नन ऑफ these. तो जो फादर ऑफ creativity है वो है E Paul Torrance, option number C जो है वो राइट रहेगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है what type of thinking is used in creativity. सृजनात्मकता या फिर रचनात्मकता में किस प्रकार की सोच का प्रयोग होता है? ऑप्शन ए है डाइवर्जेंट थिंकिंग, बी है कन्वर्जेंट थिंकिंग, सी है क्रिएटिव थिंकिंग या फिर डी है ऑल ऑफ दीज. तो सबसे पहले तो आपको पता होना चाहिए कि थिंकिंग क्या है और थिंकिंग के टाइप्स क्या हैं। डाइवर्जेंट थिंकिंग क्या होती है? ऐसी सोच जब हम किसी चीज़ के बारे में बहुत अलग-अलग तरीके से सोचते हैं या फिर किसी समस्या के बारे में बहुत सारे हल निकालते हैं, है ना, या फिर कोई कुछ क्रिएटिव करने के लिए बहुत सारे क्रिएटिव आइडियाज़ जो हैं वो निकालते हैं। कन्वर्जेंट थिंकिंग होती है जब किसी समस्या को हल करने के लिए हम एक हल ढूंढते हैं या फिर कुछ क्रिएटिव करने के लिए हम एक क्रिएटिव रास्ता ढूंढते हैं, ठीक है। और क्रिएटिव थिंकिंग तो होती क्रिएटिव थिंकिंग है कि कुछ नया क्रिएट करना, ऐसी सोच रखना जिसमें कुछ नया क्रिएट हो। तो जो creativity होती है उसमें तीनों थिंकिंग यूज़ होती है। कई बार आपको डाइवर्जेंट क्रिएटिव सोचना पड़ता है, कई बार आपको कन्वर्जेंट सोचना पड़ता है, कई बार आपको, कई बार क्या creativity में तो क्रिएटिव ही सोचा जाएगा। तो ऑप्शन डी जो है वो इसमें राइट रहेगा, ऑल ऑफ दीज. Creativity में जो है वो तीनों प्रकार की थिंकिंग का यूज़ होता है, ऑप्शन नंबर डी राइट रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following is the main component of creativity. निम्न में से सृजनात्मकता या रचनात्मकता के मुख्य घटक क्या हैं? मतलब क्या चीज़ इंपॉर्टेंट होती है creativity के लिए? Option A imagination, B motivation और सी ओरिजिनलिटी या डी ऑल ऑफ दीज. तो क्रिएटिव सोचने के लिए ना तीनों चीज़ें इंपॉर्टेंट होती है। आप में जब तक इमेजिनेशन पावर नहीं होगी, कल्पना की शक्ति नहीं होगी, तो आप क्रिएटिव नहीं सोच पाएंगे। जब तक आप मोटिवेट नहीं होंगे कुछ नया सोचने के लिए, कुछ नया क्रिएट करने के लिए, तब भी आप क्रिएटिव नहीं हो पाएंगे। और ओरिजिनलिटी, ओरिजिनलिटी तो मेन रहती है, ठीक है। ओरिजिनल मतलब कुछ नया निकालना जो कि ओरिजिनल हो, आपसे पहले किसी ने ना सोचा हो ना बनाया हो, ठीक है। तो ओरिजिनलिटी भी इंपॉर्टेंट कंपोनेंट रहती है creativity के लिए। तो इसलिए ऑप्शन डी जो है ऑल ऑफ दीज, ये तीनों ही चीज़ें creativity की मेन कंपोनेंट्स हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, in which stage of creativity is the unconscious mind used. सृजनात्मकता की किस अवस्था में अचेतन मन का प्रयोग होता है? तो सबसे पहले आपको creativity की स्टेजेस पता होनी चाहिए कि कौन-कौन सी होती हैं और कौन सी स्टेज में कॉन्शियस माइंड यूज़ होता है, कौन सी स्टेज में अनकॉन्शियस और कौन सी स्टेज में सबकॉन्शियस माइंड जो है वो यूज़ होता है। तो यहाँ पे ऑप्शन दिए गए हैं, option number A preparation, option B incubation, option C evaluation और ऑप्शन डी इम्प्लीमेंटेशन। तो यहाँ पे आप अगर आपको स्टेजेस नहीं भी पता है ना तो आप अपना भी दिमाग जो है वो यूज़ कर सकते हैं।
देखो, किसी चीज़ को प्रिपेयर करने के लिए कॉन्शियस होना पड़ता है, चेतन होना पड़ता है, चेतन माइंड का यूज़ होता है। इवैल्यूएशन के लिए भी हमें क्या पर करना पड़ता है, चेतन माइंड का यूज़ करना पड़ता है, कॉन्शियस माइंड का यूज़ करना पड़ता है और इम्प्लीमेंटेशन के लिए भी हमें कॉन्शियस माइंड का ही प्रयोग करना पड़ता है। तो बच गया ऑप्शन नंबर बी इंक्यूबेशन। तो यहाँ पर जो है अनकॉन्शियस माइंड का यूज़ होता है creativity में। इंक्यूबेशन एक ऐसी स्टेज होती है creativity की जब हम कॉन्शियस माइंड में कुछ और काम कर रहे होते हैं या किसी और चीज़ के बारे में सोच रहे होते हैं और जो हमने क्रिएटिव चीज़ करनी है उस टाइम पर अनकॉन्शियस माइंड से इस चीज़ के बारे में सोच रहे होते हैं, तो वो तो वो हो, वो स्टेज होती है इंक्यूबेशन। ऑप्शन बी जो है वो इसमें राइट रहेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what are the areas of creativity, सृजनात्मकता के क्षेत्र क्या हैं? ऑप्शन ए विज्ञान का क्षेत्र, ऑप्शन बी कला का क्षेत्र, ऑप्शन सी साहित्य का क्षेत्र या ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। तो creativity के ये सारे ही एरिया हैं, है ना। अगर एक एक को आप समझोगे, विज्ञान के क्षेत्र में creativity का यूज़ होता है, है ना, एक्सपेरिमेंट्स होते हैं, नए नए चीज़ों को जो है वो उनका रिसर्च होती है, नई नई चीज़ों को इन्वेंट किया जाता है, वो सारा विज्ञान के क्षेत्र में होता है, ये creativity का ही एरिया है। ऑप्शन बी है कला का क्षेत्र। तो कला के क्षेत्र में भी, है ना, आर्ट के एरिया में भी आपने कोई फ़ोटो फ्रेम बनानी है, आपने किसी का चित्र बनाना है, आपने कोई वीडियो बनानी है, है ना, तो उसमें भी हम नया क्रिएटिव तरीका सोचते हैं। साहित्य यानी कि लिटरेचर का जो एरिया होता है उसमें भी एक कवि को, एक लेखक को भी कहीं ना कहीं क्रिएटिव सोचना पड़ता है कि किस तरह से वो अपनी कहानी में एक नयापन लेके आए, है ना, किस तरह से कुछ क्रिएटिव लिखे या फिर क्रिएटिव सोचे। तो इस तरह से चाहे वो विज्ञान का क्षेत्र हो, चाहे वो कला का क्षेत्र हो, चाहे वो साहित्य का क्षेत्र हो, इन तीनों ही क्षेत्रों में जो है वो creativity यानी कि सृजनात्मकता का प्रयोग होता है। तो ऑप्शन डी जो है उपरोक्त सभी, वो इसमें सही रहेगा। तो आज की वीडियो में हमने जो है वो creativity और intelligence से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन जो है वो डिस्कस किए। आने वाली वीडियोस में भी हम ऐसे ही बीएड का एक एक टॉपिक उठाकर क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। तब तक के लिए वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, वीडियो को शेयर कीजिएगा और ऐसी ही वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल Hp Amit Education को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you.